नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। 18वीं लोकसभा के पहले सत्र का आज दूसरा दिन है और आज भी सत्र हंगामे की भेंट चढ़ गया। वजह था लोकसभा स्पीकर। आपको बता दें कि लोकसभा स्पीकर को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच लगातार टकराव बढ़ गया, सहमति नहीं बन पा रही है। एक ओर सत्ता पक्ष की ओर एनडीए प्रत्याशी की ओर से ओम बिरला का नाम का चुनाव किया गया, तो वहीं कांग्रेस इसके खिलाफ अपना प्रत्याशी इंडिया गठबंधन की ओर से भी एक प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतार दिया है। यानी कि लोकसभा स्पीकर को लेकर अब एक नाम पर सहमति नहीं बन पा रही है और आज भी यही कारण था कि आज का सत्र भी हंगामे का भेंट चढ़ गया। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि एक तरफ तो एनडीए प्रत्याशी के तौर पर ओम बिरला लोकसभा स्पीकर बनने की रेस में है, तो दूसरी ओर उनके विरोध में, उनके खिलाफ में इंडिया गठबंधन की ओर से किस प्रत्याशी के नाम को आगे किया जा रहा है। 18वीं लोकसभा के पहले सत्र का मंगलवार को यानी कि आज दूसरा दिन है। लोकसभा स्पीकर को लेकर सरकार और विपक्ष के बीच टकराव बढ़ गया है। एनडीए प्रत्याशी ओम बिरला के खिलाफ इंडिया ब्लॉक ने भी अपना उम्मीदवार उतार दिया। स्पीकर पद के लिए 26 जून को यानी कि कल सुबह 11 बजे वोटिंग होगी। sansadbhawan में लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए ओम बिरला के पक्ष में एनडीए के नेताओं ने 10 सेट में नामांकन दाखिल किया। इस दौरान भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह और एनडीए के अन्य नेता मौजूद थे। वहीं विपक्ष की ओर से कांग्रेस सांसद के सुरेश ने लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए बिरला के खिलाफ तीन सेट में नामांकन दाखिल किया है। नामांकन से पहले राहुल गांधी ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष के पास स्पीकर के समर्थन के लिए राजनाथ सिंह का फोन आया था। विपक्ष ने साफ कहा है कि हम स्पीकर को समर्थन देंगे, लेकिन विपक्ष को डिप्टी स्पीकर का पद मिलना चाहिए। राजनाथ सिंह ने दोबारा फोन करने की बात कही थी, हालांकि अब तक कॉल नहीं आया। राजनाथ सिंह ने संसद के बाहर मीडिया से कहा कि मैंने स्पीकर पद के समर्थन के लिए कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से तीन बार फोन पर बातचीत की है। कांग्रेस सांसद केसी वेणुगोपाल और डीएमके के टी आर बालू राजनाथ से मिले, लेकिन डिप्टी स्पीकर पर जवाब नहीं मिलने के बाद उनके ऑफिस से लौट आए। राजनाथ सिंह के अलावा अमित शाह और जेपी नड्डा ने भी विपक्ष को मनाने की कोशिश की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल और ललन सिंह ने कांग्रेस पर शर्तें रखने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि सरकार डिप्टी स्पीकर के चुनाव के समय विपक्ष की मांग पर चर्चा करने को तैयार है। एनडीए की ओर से ओम बिरला दोबारा स्पीकर पद के कैंडिडेट हैं। राजस्थान के कोटा से सांसद ओम बिरला 2019 से 24 तक स्पीकर रह चुके हैं। वे जीतते हैं तो भाजपा के पहले ऐसे सांसद होंगे जो लगातार दूसरी बार लोकसभा स्पीकर का पद संभालेंगे। अगर वे अपना कार्यकाल पूरा कर लेते हैं तो कांग्रेस के बलराम जाखड़ के रिकॉर्ड की बराबरी कर लेंगे।
तो जैसा कि आपने सुना, आज 18वीं लोकसभा के पहले सत्र का आज दूसरा दिन था और आज भी लोकसभा स्पीकर को लेकर सरकार और विपक्ष के बीच टकराव बढ़ गया और सदन हंगामे की भेंट चढ़ गया। और बता दें कि जहां एक ओर सरकार की ओर से एनडीए प्रत्याशी ओम बिरला का नाम लोकसभा स्पीकर के लिए आगे किया गया, तो वहीं कांग्रेस इस पर सहमति नहीं बना पाई। इंडिया गठबंधन इससे सहमत नहीं हुई और इंडिया गठबंधन की ओर से के सुरेश के नाम, नाम को आगे किया गया है, लेकिन दोनों पक्ष में सहमति नहीं बन पाई है। इसके लिए 26 जून को यानी कि कल 11 बजे वोटिंग होगी। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube channel ek news 24 को सब्सक्राइब कर लें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।